दोस्तो रोजाना गवर्रमेंट जोब्स की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हैंसे सब्सक्राइब कीजिए और साथी साथ बेल ऐकन को भी दबा ले दोस्तो एक बार फिर से मापके लिए अगस 2022 में होने वाली पांच विभागों में बंपर भर्जोगी अपडेट लेके आचुके हैं जिहां दोस्तो इन फोर्म को भरना बिल्कुल मत भूलिएगा सुनेरा और बड़ा उसर निकला है ओल ओवर इंडिया से भारत के सभी राज्यों से आप आवीदन कर सकते हो महिला पुरुस दोनों केंडिडेट इन फोर्म को भर सकते हैं पचास जार से अधिक वेकनसी जहां पर निकली है दस्वी बारवी डिग्री पास के लिए आपर बड़ा मौका निकला है इस वीडियो की ओफीशल नोटिविकेशन की पीडियाप डाउनलोड कर सकते हो कैसे अपलाई कर सकते हो कब से कब तक आप अपलाई कर सकते हो step by step पूरी जानकारी हिंदी में देखने के लिए बने रही हमारे साथ इस वीडियो में अंतक इस वीडियो को पूरा देखने पर यह आपके उससे पहले आप हमारी इस वीडियो को लाइक और शेर करना मत भूलिएगा। की स्टार्टिंग डेट 20 अगस्त 2022 है अगस्त 2022 के बड़ी भरती की अपडिट है लास्ट एट अपलाइं ओलाइं करने की 5 सितमबर 2022 है एक्जाम डेट नॉम्बर 2022 है से लिए स्टेनोग्राफर ग्रेड़ C के लिए 9300-4800 है लेवल 2 के अंतरगत स्टेनोग्राफर ग्रेड़ D के लिए 18-30 वर्स है ग्रेड़ D के लिए 18-27 वर्स है एपलिकेशन फीज जनरल OBC के लिए 100 रुपे है स्टी वोमेन या एस्टम को फीज जमा नहीं करनी होगी ओनलाइन मोड से आप फीज पैमेंट कर सकते हो सलेक्शन होगा कंप्यूटर बेस्ट एक्जामिनेशन और स्कि वल ओनलाइन कर सकते हो ओल इंडिया से आप आवीदन कर सकते हो ssc.nic.nh की ओफीशल वेबसाइट है जिससे आप ओनलाइन आवीदन कर सकते हो उसके बाद दोस्तों जहां पर इसमें सैकिंड नंबर पर जूब निकली है वो भरती भी स्टाफ सेलेक्शन कमिशन क्रमचारी चैनायोग ssc के इंतर गती निकली है पोस्ट है इसमें जूनियर इंजीनियर की जही कि यहां पर बड़ी भरती की अपडेट है जही के लिए 800 से अधिक वेकेंसी जहां पर निकली है बात अगर इसकी भी important date की की जाए तो आवीदन प्रकिरिया इस भरती के लिए भी अगस् 2022 से शुरू होने जा रही है ज्यां दोस्तोर स्टार्टिंग डेट ओनलाइन आवीदन करने की 12 अगस्त 2022 है लास्ट टेट ओनलाइन अपलाई करने की 2 सितम पर 2022 है और एक्जाम डेट नवम पर 2022 है सेली 35400 से 112400 है लेवल 6 के इंतरगत डिग्रिया डिपलोमा इंजिनिरिंग से आप इस भरती के लिए अपलाई कर सकते हो एज लिमिट के अगर इसमें बात करें तो 18-32 वर सायू शीमा है फीज जनरल OBC के लिए 100 रुपे है स्ट वोमेन या एसम को फीज जमा नहीं करनी होगी ओनलाइन मोड से आप फीज पैमेंट कर सकते हो सलेक्शन होगा इसके लिए बात अगर इसकी भी इंपोर्टेंट डेट की की जाए तो इसके लिए भी आविज पैमेंट कर सकते हो उसके बाद दोस्तों जहां पर थर्ड नंबर पर जोब निकली है वो भरती भी स्टाफ सेलेक्शन कमिशन क्रमचारी चेन आयोग SSC के इंतरगती निकली है इसमें पोस्ट है सब इंस्पेक्टर SI की दिल्ली पुलिस के अंतरगत और सेंटल आम पुलिस फोर्स येपीफ के अंतरगत SI की भरती निकली है एक हजार से अधिक वैकेंसी जहां पर इसके लिए निकली है बात अगर इसकी भी इंपोर्टेंट डेट की की जाए तो इसके के लिए भी आवियदन प्रकिरिया स्टार्ट होगी 10 अगस्त 2022 से लास्टेट ओनलाइन आवियदन करने की 30 अगस्त 2022 है और एक्जाम की डेट नवमबर 2022 है सेली 35400 से 1,12,400 है लेवल 6 के इंतरगत ग्रेजवेट डिगरी से आप इस भरती के लिए भी अपलाई कर सकते हो एज लिमिट 20 से 25 वर्स है फीज जनरल OBC के लिए 100 पे है SST Women ESM को फीज जमा नहीं करनी होगी ओनलाइन मोड से आप पैमेंट कर सकते हो सलेक्शन होगा कंप्यूटर बेस टैस CBT फिजिकल टैस्ट मेडिकल टैस्ट के आधार पे एपलाई आप ओनलाइन कर सकते हो ओल इंडिया स से आवेदन कर सकते हो ssc.nic.in portal से उसके बाद दोस्तों जहां पर फोर्थ नंबर पर जोब निकली है वो निकली है Child Development Service and Nutrition Department में बाल विकास, सेवा, M, खुष्टाहरिभाग, UP के अंतरगते भरती है पोश्ट है मुख्या सेविका की सुपरवाइजर के लिए 2693 वैकेंसी जह करने की 24 सगस 2022 है, फीज पैमेंट की लास्टेट भी 24 सगस्त है, करेक्शन की लास्टेट 31 सगस्त 2022 है, सेली 29300 है, लेवल 5 के अंतरगत, पीटी 2021 सकोर काड और, बैचलर डिग्री से आप इस भरती के लिए आवेदन कर सकते हो, एज लिमिट 21 से 40 वर्स है, फीज जनरल OBCWS के 25 और पीज के लिए भी 25 है, जो कि आप उनलाइन मोड से जमा करा सकते हो, सेलेक्शन होगा, पीटी 2021 सकोर काड और, में दीटर एक्जाम के आधार पे, उनलाइन आवेदन कर सकते हो, यूपी उत्तर परदेई जोब लोकेशन है, ओफीशल वेबसेट है, यूपी त्रिपले आवेदन की पोस्ट है, 4710 वेकंसी जिसके लिए निकली हुई है, डेट जल्दी डिकलेर की जाएगी अगस्त में, आवेदन अस्टार्ट होनी की संभावना है, लास्टेट सेप्टेमर 2022 में है, सेल या पोस्ट वाई जहां से चेक कर सकते हो, आठवी पास, डिगरी, पीज डिगरी पास, इंजिनिरिंग पास, एपलाई कर सकते हैं, मैक्सिमम 25, 28, 35 वर्स, आयू सीमा है, यो आर, OBCWS के लिए 1000 उपे फीज है, SSTPWD फीमेल के लिए नहीं है, रिटन टेस्ट के आधार पे चेन होगा, ओनलाइन आप कूल इंडिया से आवीधन कर सकते हो, एपसाई बोक्स में मिल जाएगा, और हमारे स्पेज पर विजिट करके आप यहीं से किसी भी भरती की नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हो, और एपलाई भी यहीं से कर सकते हो, लिंक यहीं पर आपको प्रोवाइड करा दे गए हैं, तो दोस्तो इस वीडियो में बस इतना ही, I hope पी वीडियो आपको पसंद आई होगी, अगर पसंद आई है तो इसे लाइक और शेड जरूर करें, साथ इसाथ दोस्तो अगर आपने भी तक हमारा यूटूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस पर हम डेली गवर् कोमेंट जोब्स की ऐसी ही बिग अपडेट अपलोड करते हैं